देखने में सुंदर लगने वाला गुड़हल का फूल, ये तो दिखने में बहुत सुंदर लगता ही है, पर इस फूल के भी अपने कई गुण होते हैं। न सिर्फ देखने में ही सुंदर लगते हैं, बल्कि इसके कई तरह के फायदे भी होते हैं, जिनसे अक्सर हम अनजान रहते हैं। कई तरह के अलग अलग रंगों में मिलने वाला यह फूल लाल, सफ़ेद, पीला और बैंगनी कई रूपों में होता है। यह फूल हमारे सौंदर्य निखारने में उपयोगी होता है, बल्कि यह हमारी सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। इसका इस्तेमाल दवाइयों के रूप में भी किया जाता है। इसमें स्वास्थ्य के लिए कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। गुड़हल के फूल में विटामिन सी, कैल्शियम, वसा, फाइबर, आयरन आदि भरपूर मात्रा में होता है। यह हमारे बालों में hair treatment के रूप में काम करता है, जिससे हमारे हेयर संबंधित सभी प्रॉब्लम दूर करता है। गुड़हल के फूल का इस्तेमाल हम अपने बालों के लिए भी कर सकते हैं। गुड़हल के फूलों व पत्तियों का प्रयोग हम कई तरह के प्राकृतिक पैक, मास्क व तेल के बनाने में करते हैं, जो हमारे बालों की समस्याओं को दूर करने में काफ़ी उपयोग हो सकते हैं। यह हमारे बालों को केमिकल के दुष्प्रभावों से बचाने में काफ़ी उपयोग होते हैं। यह हमारे बालों में होने वाली खुजली की समस्या को दूर करता है। इसके लिए फूलों में मौजूद रसायन बालों को तेजी से बढ़ाने में काफ़ी मददगार होता है। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, जिससे आप गंजापन की समस्या से परेशान हैं, तो इस परेशानी को दूर करने के लिए आप बालों में गुड़हल के फूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए गुड़हल के फूल पीसकर बालों में लगाएं, बहुत फायदा होगा। बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए गुड़हल का फूल बहुत उपयोगी होता है। गुड़हल के फूल सरसों या नारियल के तेल में डालकर अच्छे से उबाल लें। इस तेल की मालिश से आपके बाल सुंदर घने हो जाएंगे और साथ ही तेजी से बढ़ने लगेंगे। बालों को सफ़ेद होने से रोकने के लिए अगर आप बाल सफ़ेद होने की समस्या से परेशान हैं, तो आप अपने बालों की सफ़ेद दूर करने के लिए मेहंदी या नींबू के रस के साथ गुड़हल के फूलों का मिलाकर बालों में लगाया जा सकता है। ये एक नेचुरल कंडीशनर की तरह काम करता है। इसका उपयोग करने से बालों की रूसी भी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, हमारी यह जानकारी आपको कैसे लगी, कमेंट करें, लाइक करें और हमारे चैनल लिसन माइंड को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।